हेलो फ्रेंड्स, नमस्कार, आप सभी का स्वागत है Kuldeep Jain Official के यूट्यूब चैनल पर। फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में हम पर्यावरण अध्ययन के 30 प्रश्नों को डिस्कस करेंगे, evs के 30 प्रश्नों को देखेंगे। ये प्रश्न आपके CTET एग्जाम के साथ साथ केबीएस, यूपीटेट और डीएसएसबी एग्जाम के लिए महत्वपूर्ण है। साथ ही साथ यदि आप भारत में कहीं पर भी किसी भी स्टेट में टीचर का एग्जाम देते हैं और उसमें evs का सिलेबस पूछा जाता है, पर्यावरण अध्ययन से क्वेश्चन पूछे जाते हैं, तो ये वीडियो आपके लिए महत्वपूर्ण है। इसमें से 30 प्रश्न में से लगभग 4 से 5 क्वेश्चन आपको देखने को मिलेंगे। और साथ ही साथ यदि आपने मेरी प्रीवियस वीडियो नहीं देखी है evs की तो वो जरूर देखिएगा। सारे क्वेश्चन आपके प्रीवियस ईयर एग्जाम से लिए गए हैं। प्रीवियस ईयर में जो क्वेश्चन पूछे जा चुके हैं उन प्रश्नों को हमने इस सीरीज में कवर किया है, तो सारी वीडियोस देखिएगा, आपको जरूर लाभ होगा। स्टार्ट करते हैं। हमारा पहला क्वेश्चन है, किस राष्ट्रीय उद्यान को पूर्व में हैली राष्ट्रीय उद्यान कहा जाता था? किस राष्ट्रीय उद्यान का पूर्व नाम हैली राष्ट्रीय उद्यान था? राजाजी राष्ट्रीय उद्यान, जिम कॉर्बेट राष्ट्रीय उद्यान, दुधवा राष्ट्रीय उद्यान और उपरोक्त में से कोई नहीं। तो हैली राष्ट्रीय उद्यान जिस राष्ट्रीय उद्यान का नाम था उसका नाम है जिम कॉर्बेट राष्ट्रीय उद्यान। इसको पहले हम हैली राष्ट्रीय उद्यान के नाम से जानते थे। ऑप्शन 2 इसका करेक्ट आंसर होगा फ्रेंड्स। नेक्स्ट, क्वाशियोरकोर नामक रोग रिक्त स्थान की कमी से होता है। अलग अलग रोग अलग अलग चीजों की कमी से होते हैं। आपसे पूछा है क्वाशियोरकोर, और इसके साथ आप एक और मैरासमस रोग भी याद कर सकते हैं। क्वाशियोरकोर और मैरासमस रोग, ये दोनों रोग होते हैं प्रोटीन की कमी से। प्रोटीन की कमी से क्वाशियोरकोर और मैरासमस रोग ये दोनों होते हैं। इससे क्या होता है कि शरीर का विकास इसमें थम जाता है या हो नहीं पाता है। तो ऑप्शन 1 इस क्वेश्चन के लिए करेक्ट होगा। नेक्स्ट, रिएक्टर पैमाने से रिक्त स्थान की तीव्रता मापी जाती है। अलग अलग पैमाने से संबंधित क्वेश्चन पूछे जाते हैं। एक एक दो दो जो पैमाने से संबंधित क्वेश्चन है प्रीवियस वीडियोस में हम डिस्कस कर चुके हैं। यदि आपने वो नहीं देखी तो आप देख सकते हैं, उसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। रिएक्टर पैमाने के बारे में पूछा है तो रिएक्टर स्केल से हम नापते हैं भूकंप की तीव्रता, कितनी तीव्रता का भूकंप आया है वह हम नापते हैं किसके द्वारा, रिएक्टर पैमाने के द्वारा। ऑप्शन 1 इसके लिए भी करेक्ट आंसर होगा। अगला प्रश्न है, वन्य प्राणी सप्ताह प्रतिवर्ष मनाया जाता है। वन्य प्राणी सप्ताह प्रतिवर्ष मनाया जाता है। यहाँ पे एक क्वेश्चन मैं आपसे पूछू, पूछना चाहूंगा, विश्व पर्यावरण दिवस कब मनाते हैं? तो विश्व पर्यावरण दिवस मनाते हैं हम 5 जून को। 5 जून को हम विश्व पर्यावरण दिवस मनाते हैं। अब आपसे पूछा है वन्य प्राणी सप्ताह प्रतिवर्ष कब मनाया जाता है? तो वन्य प्राणी सप्ताह मनाया जाता है अक्टूबर के प्रथम सप्ताह में। ऑप्शन 3 इसका करेक्ट आंसर होगा। अक्टूबर माह के प्रथम सप्ताह में हम इसको मनाते हैं वन्य प्राणी सप्ताह। ये आपका बार-बार पूछा जाता है, अलग-अलग परीक्षाओं में बार-बार पूछा जाता है कि वन्य प्राणी सप्ताह कब मनाया जाता है। तो याद कर लीजिएगा, अक्टूबर के प्रथम सप्ताह में इसको मनाते हैं।
नेक्स्ट क्वेश्चन, प्रकाश संश्लेषण की क्रिया में हरे पौधे द्वारा बाहर निकलने वाली गैस है। हरे पौधे द्वारा कौन सी गैस बाहर निकाली जाती है? तो इससे दो तीन प्रश्न बनते हैं। कभी पौधे ऑक्सीजन को ग्रहण करते हैं और कभी कार्बन डाइऑक्साइड को ग्रहण करते हैं, कभी यह ऑक्सीजन को छोड़ते हैं और कभी कार्बन डाइऑक्साइड को छोड़ते हैं। तो यहाँ पर कंफ्यूजन पैदा होती है कि कब हम इसका आंसर क्या लगाएं। तो जब भी प्रकाश संश्लेषण की क्रिया का बोला जाए तो इसमें पौधे क्या करते हैं, कार्बन डाइऑक्साइड को ग्रहण करते हैं और इसमें ऑक्सीजन को बाहर निकालते हैं। तो ऑक्सीजन को इसमें बाहर निकालते हैं जब भी प्रकाश संश्लेषण की बात होगी। और श्वसन में कौन सी गैस को ग्रहण करते हैं, तो श्वसन में ऑक्सीजन गैस को ही ग्रहण करते हैं पौधे। और प्रकाश संश्लेषण में कौन सी गैस को ग्रहण करते हैं, कार्बन डाइऑक्साइड को। बाहर कौन सी निकालते हैं, ऑक्सीजन को। तो ऑप्शन थ्री इस क्वेश्चन के लिए करेक्ट होगा। I hope आपकी ये कंफ्यूजन अब हमेशा के लिए समाप्त हो जाएगा। तो फ्रेंड्स, मैं आपको बताना चाहता हूं कि इसी तरीके से हम सीडीपी के भी क्वेश्चन करते हैं और एसएसटी के क्वेश्चन भी डिस्कस करते हैं। तो यदि आप मेरे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और साथ ही साथ बेल आइकन को दबाना ना भूलें, क्योंकि इसी तरीके से हम डेली बेसिस पर अलग अलग सब्जेक्ट्स की वीडियो को, importantquestion को डिस्कस करते हैं। अगले प्रश्न की बात करेंगे, चावल को पॉलिश करने पर कौन सा विटामिन नष्ट हो जाता है? जब आप चावल को आ, उसको धान से निकाल करके उसको पॉलिश करते हैं चमकाने के लिए, तो उसमें से जो विटामिन नष्ट हो जाता है उसका नाम है थायमीन। थायमीन विटामिन, जिस बी वन विटामिन बी वन का नाम है थायमीन, तो ये जो है यह क्या हो जाता है, नष्ट हो जाता है। ऑप्शन फोर इसके लिए करेक्ट आंसर होगा। अगला है, लौंग एवं केसर पौधे के किस भाग से प्राप्त होते हैं? लौंग और केसर पौधे के किस भाग के द्वारा प्राप्त होते हैं? तना, जड़, फूल या फल? तो लौंग और केसर की बात की जा रही है, यह पौधे के पौधे के यह फूल के द्वारा प्राप्त होते हैं, पौधे के फूल के द्वारा यह प्राप्त किए जाते हैं। तो ऑप्शन थ्री इसके लिए करेक्ट होगा। अगला है, ये क्वेश्चन आपको बार-बार देखने को मिलेगा, पर्यावरण को बचाने के लिए तीन प्रकार के आर हैं। तीन प्रकार के आर मतलब आर आर आर, इनके बारे में पूछा जाता है कि थ्री आर क्या कहलाते हैं पर्यावरण संरक्षण के लिए। तो इनका मतलब होता है रिड्यूस, रिसाइकिल और रीयूज। रिड्यूस, रिसाइकिल और रीयूज, कम उपयोग, पुनः चक्रण और पुनः उपयोग। इसका मतलब होगा रिड्यूस, पुनः चक्रण का रिसाइकिल और पुनः उपयोग का रीयूज। इसको याद कर लीजिएगा, फिर से मैं बोलूंगा, रिड्यूस, रिसाइकिल और रीयूज, ये तीन नाम हैं। यह पर्यावरण में थ्री आर के नाम से जाना जाता है। बार बार पूछा जाता है कि पर्यावरण संरक्षण में थ्री आर का मतलब क्या होता है, तो इसका उपयोग इसका होता है कम उपयोग, पुनः चक्रण और पुनः उपयोग। रिड्यूस, रिसाइकिल और रीयूज। ऑप्शन थ्री इसके लिए करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट, निम्न में से ऊर्जा का कौन सा स्रोत प्रदूषक रहित है? मतलब ऐसा ऊर्जा का कौन सा स्रोत जिससे प्रदूषण उत्पन्न नहीं होता है? सौर ऊर्जा, नाभिकीय ऊर्जा, पेट्रोल और डीजल। पेट्रोल, डीजल और नाभिकीय ऊर्जा से प्रदूषण उत्पन्न होता है, सौर ऊर्जा से प्रदूषण उत्पन्न नहीं होता। तो प्रदूषक रहित जो स्रोत है वह होगा सौर ऊर्जा। ऑप्शन वन इसके लिए करेक्ट होगा। नेक्स्ट, कार्बन डेटिंग विधि उपयुक्त की जाती है। तो कार्बन डेटिंग विधि क्या होती है? कोई भी पुरानी चीजें, विगत लगभग कोई मान लो एक हजार साल पुरानी चीजें हैं, कोई दो हजार साल पुरानी चीजें हैं, तो उनकी अवधि पता कैसे चलती है? तो उनकी अवधि पता चलती है कार्बन डेटिंग विधि के द्वारा। कार्बन डेटिंग विधि के द्वारा किसी वस्तु को हम ज्ञात कर सकते हैं कि ये वस्तु कितने साल पुरानी है, इसकी आयु कितनी है। तो कार्बन डेटिंग विधि का उपयोग किया जाता है वस्तुओं की आयु को ज्ञात करने के लिए, स्थान ज्ञात करने के लिए नहीं करते, लिपि को पहचानने के लिए भी नहीं करते और वस्तु की पहचान करने के लिए भी नहीं करते। अब आपसे कोई पूछे कि कार्बन डेटिंग विधि का प्रयोग, प्रयोग कहां पर किया जाता है, तो वस्तु की आयु को ज्ञात करने के लिए इसका प्रयोग किया जाता है। अगला प्रश्न, अम्लीय वर्षा में ऐतिहासिक इमारतों तथा मूर्तियों का क्षरण होना कहलाता है। बेसिक सा उदाहरण बताते हैं कि ऐसा होता है कि ताजमहल का रंग हल्के हल्के से पीला पड़ता जा रहा है। ताजमहल संगमरमर से बना है और उस पर जब बारिश की बूंदें पड़ती हैं, आप सभी को पता होगा कि उसके आसपास का जो दिल्ली का वायुमंडल या वातावरण है वहां क्या होता है कि वायु प्रदूषित होती है। तो उस प्रदूषित वायु के कारण अम्लीय वर्षा होती है, एसिड रेन वहां पर होती है। तो जिससे क्या होता है कि ताजमहल का रंग पीला पड़ता जा रहा है, जिसके कारण उन जो उसकी चमक है उसका क्षरण हो रहा है। तो इस वर्षा के कारण जब इमारतों का क्षरण होता है तो उस वर्षा को, मतलब अम्लीय वर्षा को या एसिड रेन को बोला जाता है इमारतों का कुष्ठ रोग, या फिर इसी को इंग्लिश में बोला जाता है स्टोन लेप्रोसी। इमारतों का कुष्ठ रोग बोला जाता है अम्लीय वर्षा को। तो ऑप्शन वन इसके लिए करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट, मिनी माता रोग प्रदूषण जनित रोग है जो परिणाम है। तो मिनी माता रोग होता है, मिनी माता भी इसको बोलते हैं। तो यह जो रोग होता है यह पारे के द्वारा होता है, मरकरी के द्वारा यह होता है कि जो मिनी माता रोग होता है वह किसके द्वारा होता है? मरकरी के द्वारा। क्या होता है, औद्योगिक अपशिष्ट के रूप में जो पारा निकलता है उसको पानी में मिला देते हैं और उस पानी को ग्रहण करने से वह पारा हमारे शरीर के अंदर पहुंच जाता है, जिससे हमारे शरीर में मिनी माता रोग हो जाता है। तो ऑप्शन थ्री इसके लिए करेक्ट आंसर होगा।
नेक्स्ट क्वेश्चन, सन उन्नीस सौ बानवे में पर्यावरण सुरक्षा से संबंधित पहला पृथ्वी सम्मेलन किस शहर में हुआ था? पृथ्वी सम्मेलन हुआ था रियो में, रियो दी जेनेरियो में। यह कहाँ का शहर है? यह है ब्राजील का शहर। यहाँ पे पहला पृथ्वी सम्मेलन हुआ था, कब हुआ था? उन्नीस सौ बानवे में। यहां से आपसे पूछ भी सकते हैं कि पहला पृथ्वी सम्मेलन कब हुआ था? उन्नीस सौ बानवे में हुआ था। और पृथ्वी सम्मेलन कहां पर हुआ था? यह हुआ था ब्राजील के रियो दी जेनेरियो में यह हुआ था। ऑप्शन वन इसका करेक्ट आंसर होगा। यह भी पूछा जा सकता है कि पृथ्वी सम्मेलन का संबंध किस चीज से है, तो इसका संबंध है पर्यावरण सुरक्षा से यह संबंधित है। तो ऑप्शन वन इसके लिए करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट, निम्न में से पृथ्वी पर कौन सा पारिस्थितिकी तंत्र का सबसे बड़ा उदाहरण है? समुद्र, रेगिस्तान, वन या कृषि भूमि। तो पारिस्थितिकी तंत्र सबसे ज्यादा देखने को मिलती है कहां पर? समुद्र में। ऑप्शन वन इसके लिए करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट, ओजोन परत की मोटाई नापने की इकाई है। ओजोन परत क्या है? सबसे पहले तो इसका जो रासायनिक फॉर्मूला होता है ओ थ्री। ओजोन परत क्या करती है? सूर्य के द्वारा जो पराबैंगनी किरणें उत्सर्जित होती हैं, तो यह क्या होती है? यह पराबैंगनी किरणें ओजोन परत से क्या हो जाती हैं, इनको हटा दिया जाता है, बाकी बाकी के प्रकाश को पृथ्वी पर भेजा जाता है। और जो ओजोन परत की मोटाई है इसको नापते हैं किसके द्वारा? डॉब्सन इकाई के द्वारा। जो अल्ट्रावायलेट किरणें या पराबैंगनी किरणें सूर्य के द्वारा उत्सर्जित होती हैं, इसको ओजोन परत के द्वारा क्या होता है, सोख लिया जाता है और फिर ये जो किरणें हैं यह हमारी पृथ्वी पर होती हैं। यहां पर आपसे एक क्वेश्चन और पूछा जाता है कि ओजोन परत वायुमंडल की कौन सी परत में पाई जाती है, तो इसको आप याद रख सकते हैं, समताप समताप मंडल में ओजोन परत पाई जाती है। इसका रासायनिक सूत्र होता है ओ थ्री और इसकी इकाई है इसको मापने की डॉब्सन इकाई। तो ऑप्शन वन इसके लिए करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट, जब ध्रुव से भूमध्य रेखा की ओर बढ़ते हैं तब जैव विविधता। हमारी पृथ्वी इस तरीके से गोल है, आप सभी को पता है कि ये जो सिरे कहलाते हैं यह ध्रुव, फिर यहां पर होती है बीच में भूमध्य रेखा, यहां पर आपकी रहती है कर्क रेखा और यहां पर होती है मकर रेखा। जब भी आप ध्रुव से भूमध्य रेखा की ओर बढ़ते हैं तो जैव विविधता क्या होती है, बढ़ती है। जैव विविधता बायोडायवर्सिटी क्या होती है, इंक्रीज होती है, या फिर जैव विविधता क्या होती है, लगातार बढ़ती है। तो ऑप्शन टू इसके लिए करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करेंगे यहाँ पर, राष्ट्रीय पाठ्यचर्या की रूपरेखा दो हज़ार के अनुसार पर्यावरण अध्ययन को किस कक्षा समूह में स्थान दिया गया है? तो आप सभी को यह बेसिक सा प्रश्न है कि पर्यावरण अध्ययन को हम थर्ड, फोर्थ और फिफ्थ क्लास में इसका अध्ययन कराते हैं। evs का अध्ययन कहां पर कराते हैं? तीसरी कक्षा में, फोर्थ कक्षा में और फिफ्थ कक्षा में। इससे पहले एक क्वेश्चन और पूछा जाता है कि कक्षा वन और टू में पर्यावरण अध्ययन को हम किसमें, गणित और भाषा के साथ साथ मिलाकर के इसको पढ़ाते हैं। तो इसका आंसर होगा हमारा ऑप्शन वन, तीसरी से पांचवी कक्षा। ऑप्शन वन इसके लिए करेक्ट होगा। नेक्स्ट, भारत के किस क्षेत्र में अधिकतम भूस्खलन की घटनाएं होती हैं? अधिकतर भूस्खलन, लैंडस्लाइड की जो घटनाएं होती हैं सर्वाधिक होंगी कहां पर? पहाड़ों पर, और पहाड़ों में भी कहां पर? हिमालय क्षेत्र में। हिमालय के क्षेत्र में सबसे ज्यादा भूस्खलन की घटनाएं होती हैं। तो ऑप्शन वन इसके लिए करेक्ट आंसर होगा। अगला है, सजीवों में ऑक्सी श्वसन की प्रक्रिया में ऊर्जा मुक्त होती है। जब हम सांस लेते हैं, जब हम श्वसन करते हैं, तो श्वसन के दौरान कुछ ऊर्जा मुक्त होती है। इसी तरीके से उन्होंने पूछा है कि ऑक्सी श्वसन की प्रक्रिया के दौरान कितनी ऊर्जा मुक्त होती है। तो ऑक्सी श्वसन के दौरान 28 किलो कैलोरी ऊर्जा मुक्त होती है। तो ऑप्शन थ्री इसके लिए बिल्कुल करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट, काजीरंगा राष्ट्रीय उद्यान प्रसिद्ध है। काजीरंगा राष्ट्रीय उद्यान किसके लिए प्रसिद्ध है? यहां से आपसे एक क्वेश्चन पूछा जाता है कि किस राज्य में काजीरंगा नेशनल पार्क या राष्ट्रीय उद्यान मिलता है, तो ये आप कमेंट बॉक्स में लिख सकते हैं। और काजीरंगा जो राष्ट्रीय उद्यान है यह प्रसिद्ध है एक सींग वाले गेंडों के लिए। किसके लिए प्रसिद्ध है? एक सींग वाले गेंडों के लिए प्रसिद्ध हैं। ऑप्शन थ्री इसका करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट, अत्यधिक चारण का परिणाम है। अत्यधिक चारण मतलब आप देखते हैं कि पशुओं को जंगलों में भेज दिया जाता है चारा चरने के लिए। जब ये प्रक्रिया बार-बार चलती है तो उनके खुर के द्वारा जो भूमि है वह क्या हो जाती है, भुरभुरी हो जाती है। और इसमें क्या होता है, जब इस पे जोर से पानी पड़ता है और बहाव में यह मिट्टी को ऊपर की जो परत है उसको बहाकर ले जाती है। तो इस क्रिया को क्या कहा जाता है, भूमि अपरदन या मृदा अपरदन। अत्यधिक चारण का परिणाम क्या होता है, मृदा अपरदन। तो ऑप्शन वन इसके लिए करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट, पर्यावरण अपघटन के कारण उत्पन्न होने वाली परिणामी खतरों में शामिल है। पर्यावरण अपघटन के कारण कौन से जो खतरे हैं वह उत्पन्न हो रहे हैं? बाढ़ एवं सूखा, भूस्खलन, वनों में अग्नि दुर्घटनाएं या उपरोक्त सभी। तो पर्यावरण अपघटन के कारण जो ज्यादातर परिणाम हो रहे हैं, सभी परिणाम इसमें देखने को मिलते हैं, बल्कि यहाँ पे बाढ़ और सूखा देखने को अधिक मिलता है। तो ऑप्शन वन इसके लिए करेक्ट आंसर होगा। बाकी यहाँ पे आप इसको भी आंसर लगा सकते हैं, उपरोक्त सभी, ये सभी चीजें देखने को मिलती हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, पर्यावरण शिक्षा का उद्देश्य है पर्यावरण के संसाधनों का अधिकतम उपयोग करना, पर्यावरण की सुरक्षा तथा संरक्षण, पर्यावरण के संसाधनों का न्यूनतम उपयोग, इनमें से कोई नहीं। तो पर्यावरण शिक्षा का जो मुख्य उद्देश्य होता है, पर्यावरण की सुरक्षा कैसे की जाए, पर्यावरण को संरक्षित कैसे किया जाए, लोगों को पर्यावरण के बारे में जागरूक बनाना, पर्यावरण के प्रति उनको संवेदनशील बनाना, ये सभी चीजें उद्देश्य होती हैं पर्यावरण का। तो यह जो है इसका मुख्य उद्देश्य होता है कि पर्यावरण की सुरक्षा और संरक्षण का ख्याल रखा जाए। तो ऑप्शन टू इसके लिए बिल्कुल सही आंसर होगा। नेक्स्ट, नीली क्रांति संबंधित है। तो क्रांति से संबंधित जो रिवॉल्यूशन है इनसे संबंधित एक ना एक प्रश्न आपसे पूछा जाता है। आपसे पूछा जाएगा श्वेत क्रांति किससे संबंधित है, पीली क्रांति किससे संबंधित है, नीली क्रांति किससे संबंधित है, हरित क्रांति किससे संबंधित है। ये क्रांति से संबंधित एक ना एक क्वेश्चन आपको हमेशा से पूछा जा रहा है। तो नीली क्रांति यहां पर पूछा है तो यह है आपका मछली पालन से, मत्स्य उत्पादन से इसका संबंध है। किसका? नीली क्रांति का। तो ऑप्शन थ्री इसका करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट, पिघले हुए मैग्मा से निर्मित चट्टान है। कौन सी चट्टान मैग्मा के द्वारा बनती है? तो पिघले हुए मैग्मा के द्वारा आग्नेय चट्टान का निर्माण होता है। तो ऑप्शन टू इसका करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट, कटीली झाड़ियां पाई जाती हैं। कटीली झाड़ियां कहां पर पाई जाती हैं? तो आपने देखा होगा कि मरुस्थलीय क्षेत्र में, आप हमारे भारत में बात करें तो रेगिस्तान में कटीली झाड़ियां आपको देखने को मिलती हैं। राजस्थान के जो रेगिस्तान है वहां पर कटीली झाड़ियां देखने को मिलती हैं। यहाँ पर क्या होता है कि गर्मी पड़ती है और जो पत्तियां हैं वह कांटों का रूप ले लेती हैं कम पानी मिलने के कारण। तो गर्म तथा शुष्क मरुस्थलीय जलवायु में कटीलियां कटीली झाड़ियां देखने को मिलती हैं। तो ऑप्शन वन इसका करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, मानव निर्मित या मानव जनित आपदा का उदाहरण है। सुनामी, भूकंप, रासायनिक आपदा और भूस्खलन। तो सुनामी, भूकंप और भूस्खलन ये तीनों आपदाएं कैसी हैं? यह प्राकृतिक आपदाएं मानी जाती हैं। मानव जनित जो आपदा है वह है रासायनिक आपदा। रासायनिक आपदा यह मानव जनित या मानव निर्मित आपदा का उदाहरण है। ऑप्शन थ्री इसके लिए करेक्ट होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, समुद्री प्रदूषण के कारण नष्ट हो रहे हैं पतझड़ वन, भूमध्य रेखीय वन, कोणधारी वन और मैंग्रोव वन। तो जो मैंग्रोव वन है यह आपके समुद्र में पाए जाने वाले जो वन होते हैं उनको कहा जाता है। तो समुद्री प्रदूषण का प्रभाव किन पर पड़ेगा? मैंग्रोव वन के ऊपर। तो ऑप्शन फोर इसके लिए करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट, शारदा एक्ट का संबंध निम्न में से किससे है? दहेज प्रथा, बाल विवाह, बाल श्रम या अनिवार्य शिक्षा। शारदा एक्ट संबंधित है आपका बाल विवाह से। बाल विवाह से संबंधित कौन सा एक्ट है? शारदा एक्ट। तो ऑप्शन टू इसका करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट, बच्चे के बच्चे को समाजीकरण का पहला पाठ कहां से प्राप्त होता है? विद्यालय से, परिवार से, सांस्कृतिक केंद्र से या धार्मिक केंद्र से? तो बच्चे को समाजीकरण का जो पहला पाठ प्राप्त होता है वह उसके परिवार से, उसकी फैमिली से। इसको ऐसा भी बोला जाता है कि समाजीकरण की पहली संस्था कौन कहलाती है? वह कहलाती है परिवार। द्वितीयक संस्था यह जो है सेकेंडरी एजेंसी है, वह कहलाती है उसका विद्यालय। तो इस क्वेश्चन के लिए आपसे पूछा है कि पहला पाठ कहां से प्राप्त होता है, तो उसके परिवार से प्राप्त होता है। तो ऑप्शन टू इसके लिए करेक्ट आंसर होगा। तो फ्रेंड्स I hope हमने जो evs के 30 प्रश्न को डिस्कस किया है ये आपको पसंद आए होंगे। अगर वीडियो पसंद आती है तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा, साथ ही साथ बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें, जिससे आगामी जो भी वीडियो अपलोड होगी उसका नोटिफिकेशन आपके पास पहुंच जाएगा। फ्रेंड्स इसी तरीके से हम cdp के साथ साथ एसएसटी, साइंस, मैथ्स, हिंदी सभी के लिए पेडागॉजी के साथ साथ इनका जो सिलेबस का कंटेंट है उसको लेकर के भी आते हैं। तो फ्रेंड्स आज की वीडियो में बस इतना ही, आपसे जल्दी मुलाकात होगी इसी तरीके की नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद।